कई बार प्रश्न उठता है कि आप वकील तो हैं, आप वकालत भी करते हैं, आप क्रिमिनल केसेस भी लड़ते हैं, आप सिविल केसेस भी लड़ते हैं, आप कॉन्स्टिट्यूशनल मैटर भी लड़ते हैं, लेकिन फिर भी फैमिली मैटर्स के लिए स्पेशली क्या? काफ़ी लोग जो हमारे दर्शक हैं उनमें से हमारे वकील मित्र भी हैं जो ये चाहते हैं, वो ये जानना चाहते हैं कि फैमिली मैटर्स करने के लिए, फैमिली लॉयर बनने के लिए क्या क्वालिफिकेशन और किस चीज़ में ज़्यादा ध्यान रखना चाहिए। आज इसी टॉपिक पर हम लोग बात करेंगे इस वीडियो में और निश्चित रूप से हम लोग बात करेंगे how to become a family lawyer. Lawyer बनने की बात ऑलरेडी कर चुके हैं, फैमिली लॉयर कैसे बनेंगे इस वीडियो में बात करते हैं। बने रहिए अंत तक पूरी जानकारी के लिए। मैं हूं आपका दोस्त अशोक पांडे। हमारा चैनल है Online Legal Advice. सब्सक्राइब नहीं किया तो हमेशा की तरह रिक्वेस्ट, सब्सक्राइब कर लीजिए हमारा चैनल, जिससे नोटिफिकेशन और हमारे लीगल इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आपको मिलते रहें, आप तक पहुंचते रहे। तो शुरू करते हैं अपना टॉपिक। अगर आप प्रैक्टिस करना चाहते हैं और बेसिकली फैमिली लॉ में प्रैक्टिस करना चाहते हैं तो ये बहुत सारी चीज़ों को कवर करता है, जिसमें सबसे इंपॉर्टेंट बात आ जाती है पारिवारिक मामले, जहां पर डिवोर्स यानी तलाक की बात होती है, एनलमेंट की बात होती है जहां पर शादी को तोड़ने या सेपरेशन की बात होती है, साथ में अलग अलग रहने की बात हो जाती है, एडॉप्शन ऑफ चाइल्ड की हम लोग बात इसी में करते हैं, फैमिली लॉ के अंदर आ जाता है। डिवोर्स के लिए काफ़ी सारे डॉक्यूमेंटेशन बनाने पड़ते हैं, चाहे वो डिवोर्स के म्यूचुअल कंसेंट डिवोर्स हो या कॉन्टेस्टेड डिवोर्स हो या मेंटेनेंस की एप्लीकेशन हो, सारी चीज़ें मतलब ड्राफ्टिंग वर्क भी जो है फैमिली लॉ का ही एक पार्ट में आ जाता है। डोमेस्टिक वायलेंस के केस आपने सुने होंगे, जहाँ पे घरेलू हिंसा, लड़की ने केस फाइल कर दिया अपने इन लॉज के ऊपर, अपने पति के ऊपर या कि जो उनके सास ससुर हैं उनके ऊपर, तो डोमेस्टिक वायलेंस का केस चाहे वो इंडियन पिनल कोड में कवर हो या डोमेस्टिक वायलेंस एक्ट जो वीमेन का प्रोटेक्शन के लिए है, protection of women from domestic violence act of two thousand five, ये कवर हो, ये भी फैमिली लॉ का पार्ट है जो आ जाता है। बच्चों की कस्टडी, शादी हुई है बच्चे तो होंगे ही, और अगर बच्चे हुए तो किसके पास में होगी उसको भी लेकर के एक झगड़ा चलेगा, तो चाइल्ड कस्टडी इसी में आ जाएगा यानी फैमिली लॉ में आ जाएगा। डोमेस्टिक रिलेशनशिप में काफ़ी सारी चीज़ें आ जाती हैं, जितने भी घरेलू मामले होंगे वो सारे फैमिली लॉ में कवर होते हैं। इसके अलावा मेंटेनेंस का हम लोगों ने जिक्र किया, चाहे सेक्शन पच्चीस हिंदू मैरिज की मेंटेनेंस हो या एक सौ पच्चीस C R P C criminal procedure code nineteen seventy three maintenance की बात हो, तो ये सारी चीज़ें कवर हो जाती हैं हमारे फैमिली लॉ के अंडर। और इसके साथ ही एलिमनी, मतलब पति पत्नी में प्रॉपर्टी का क्या डिस्ट्रीब्यूशन होगा, कितना पार्ट विमेन को मिलेगा, कितना पार्ट बच्चों को मिलेगा, तो ये सारे के सारे जो प्रॉपर्टी इशूज़ हैं, एलिमनी हो गया, मेंटेनेंस हो गया, तो ये सब कुछ कवर है फैमिली लॉ। मतलब अगर समझा जाए तो एक अपने आप में एक सर्कल है जहां पे सारी चीज़ें कवर है। जैसे मैंने आपको बताया, डिवोर्स हो गया, जुडिशियल सेपरेशन हो गया, एनलमेंट ऑफ मैरिज हो गया, डोमेस्टिक वायलेंस हो गया, चाइल्ड कस्टडी, इसके साथ डॉक्यूमेंटेशन से रिलेटेड आपकी प्रॉब्लम, डॉक्यूमेंटेशन हो गया, तो मेंटेनेंस, एलिमनी, प्रॉपर्टी राइट्स, सारी चीज़ें कवर हो जाती है। अगर आपको फैमिली लॉयर बनना है तो ये सारी चीज़ों को आपको कवर करना पड़ेगा, किसी भी एक टॉपिक को आप छोड़ नहीं सकते। इसके अलावा आपको criminal procedure code, civil procedure code, इसमें भी आपको ध्यान रखना पड़ेगा कि आखिर ये कैसे काम करता है। Day to day court procedure या एक्टिविटीज़ में आपको पार्टिसिपेट करना पड़ेगा। अगर आप फैमिली लॉयर बनना चाहते हैं तो निश्चित रूप से आपकी वकालत की डिग्री आपने कंप्लीट की होनी चाहिए, चाहे आपने तीन साल का लॉ कोर्स किया हो, ग्रेजुएशन कोर्स किया हो या एल एल एम किया हो जो कि मास्टर डिग्री होती है लॉ में, या कि आपने किसी भी यूनिवर्सिटी से जो लॉ करवाती है उसमें आपने फाइव ईयर का integrated B A L L B honours या B A B B A honours का जो पाँच ईयर्स का अपना कोर्स होता है वो आपने किया हो, तभी आप वकालत में प्रैक्टिस कर सकते हैं। इसके अलावा भी आपका एनरोलमेंट होना ज़रूरी है, जैसा बार काउंसिल ऑफ इंडिया के रिकमेंडेशन है और उनकी गाइडलाइंस है। आपका जब तक एनरोलमेंट नहीं होगा आपके निश्चित बार पे जहाँ पे भी आप प्रैक्टिस करना चाहते हैं वहाँ एनरोलमेंट भी होना चाहिए, plus B C I bar council of India में भी आपका एनरोलमेंट होना चाहिए, तभी आप वकालत की डिग्री इस प्रोफेशन में आप प्रैक्टिस कर सकेंगे। कहाँ प्रैक्टिस करनी है? फैमिली कोर्ट में। ऑब्वियस जो फैमिली कोर्ट के मैटर्स होते हैं वो फैमिली कोर्ट में जाते हैं, नहीं तो फिर कहाँ जाएंगे? उसके लिए डिटेल डिटेल वीडियो मैंने आपको बना के रखा है, वीडियो सेक्शन में आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। लेकिन अगर आप फैमिली लॉ में प्रैक्टिस करना चाहते हैं तो क्या क्या चीज़ें आएंगी वो मैंने आपको बताया। क्या करना पड़ेगा? सबसे पहले हम लोग क्या काम करते हैं, हम लोग अटेंड करते हैं मीटिंग, कंटिन्यूअस मीटिंग होती है, क्लाइंट्स की मीटिंग। और क्योंकि आपको बहुत ही पेशेंस लेवल बड़ा रखना पड़ता है फैमिली लॉ में जब कभी आप काम करते हैं। क्रिमिनल लॉ में आप अपने क्लाइंट के ऊपर कई बार उनको समझाने के लिए आप गुस्सा भी कर सकते हैं, आप नाराज़ भी हो सकते हैं, प्यार से भी समझा सकते हैं, आप अपनी ट्रिक्स का यूज़। लेकिन जो फैमिली मैटर्स होते हैं उसमें काफ़ी बार आपको इमोशनली अटैच होना पड़ता है अपने क्लाइंट से, उनको समझना प्रॉपरली पड़ता है, आपको टाइम डिवोट करना पड़ता है, ज़्यादा समय देना पड़ता है और टाइम देने के साथ में उनका टाइम लेना भी पड़ता है। It means जब तक आप सारे कॉम्प्लिकेशन समझेंगे नहीं तब तक आप अपने अच्छे फैमिली लॉयर नहीं बन सकते। जब तक आप उस केस की गहराई में नहीं जाएंगे, डेप्थ में नहीं जाएंगे, तब तक आपको एक्चुअल प्रॉब्लम समझ में नहीं आएगी। और कई बार जो लॉयर हैं वो ये समझते हैं हम केस लड़ेंगे तो हमको ज़्यादा फ़ायदा है, केस लड़ने से ज़्यादा आप अगर केस को सेटल करने में ज़्यादा फोकस करेंगे तो उसमें ज़्यादा आपको आसानी होगी, आपका जो केस है वो आसानी के साथ निपट जाएगा। Because जो फैमिली लॉ के मैटर्स होते हैं अगर आप ध्यान से देखें तो वो किन के बीच में, परिवार के बीच में ही है। परिवार किसका? पति और पत्नी का या उनके लोगों का। तो अगर इनके बीच में अगर लड़ाई झगड़ा ज़्यादा बढ़ेगा तो मैटर आपका और कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगा। इंस्टीड आप मैटर को कॉम्प्लिकेट तब तक ना करें जब तक करने की ज़रूरत ना हो। आप बात से अगर अपने केस को ख़त्म कर सकते हैं, बात से समाधान या सॉल्यूशन निकाल सकते हैं, तो निश्चित रूप से आपको बात करके समाधान निकालने की कोशिश करनी चाहिए। इंस्टीड आप ज़्यादा लड़ाई झगड़े में फोकस करें। इसके अलावा आपको ध्यान रखना पड़ेगा कि जो आपके मीटिंग्स हैं, मीटिंग्स में आप अपने क्लाइंट को काफ़ी टाइम दें और काफ़ी टाइम उनसे भी लें, सारी चीज़ों को बारीकी के साथ समझें। इसके साथ आपको काम करना पड़ता है ऑनगोइंग मैटर्स, हर दिन आपके क्लाइंट के आपके केस लगते हैं फैमिली लॉज में, आपको कोर्ट अटेंड करना पड़ेगा और क्या डे टू डे एक्टिविटीज़ हैं, समन सर्व हुआ या नहीं, एविडेंस का स्टेज है, एफिडेविट फाइल करना है या किसी मैटर का रिप्लाई आपको देना है, कोई इंटरिम एप्लीकेशन पेंडिंग थी, इन सारी चीज़ों में फोकस रह के आपको रेगुलर एक्टिविटी में पार्टिसिपेट करना है। काउंसलिंग नहीं हुई, मीडिएशन नहीं हुई, अभी क्या करना है या नहीं करना है, कोई अलग एप्लीकेशन डालनी है, इन सारी चीज़ों में आपको फोकस करना पड़ेगा। और ड्राफ्टिंग बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है। ड्राफ्टिंग इस वजह से इंपॉर्टेंट पार्ट है क्योंकि कानून एक ऐसी तलवार है जिसके दोनों तरफ धार है। जी हाँ, मतलब धार इधर भी है उधर भी है। ड्राफ्टिंग में अगर आपने कोई भी एक शब्द ऐसा इस्तेमाल किया जो आपके फेवर में ना जाके आपके उल्टा भी पड़ सकता था, इस वजह से आपको बहुत सोच समझ के सतर्क होकर के ड्राफ्टिंग करनी चाहिए, जिससे जो ऑपोजिट पार्टी है उसका फ़ायदा ना उठा ले। तो ड्राफ्टिंग एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है फैमिली लॉ में ही। और ये ऐसी ड्राफ्टिंग नहीं होती जैसे क्रिमिनल लॉ में हम लोग करते हैं या constitutional writ matters high court में हम लोग करते हैं या कंपनी कॉर्पोरेट, तो अलग अलग डिफरेंस होता है। अगर कोई टैक्सिंग प्रैक्टिशनर लॉयर है और एक फैमिली लॉयर है तो दोनों के बीच में काफ़ी डिफरेंस है, उन दोनों के काम करने का तरीका काफ़ी अलग होता है, समझना ज़रूरी है। इस वजह से मैं बोलता हूँ बार बार कि ड्राफ्टिंग बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि कानून एक ऐसी तलवार है जिसके दोनों तरफ धार है। इसके साथ ही इन्वेस्टिगेशन में भी आपको इन्वॉल्व होना पड़ता है। कई बार अगर आपके पास समय नहीं तो आप अपने क्लाइंट को बोलिए कि किस तरीके से इन्वेस्टिगेशन करना है, because adultery के मैटर है। अब एडल्ट्री का जो मैटर है वो आप प्रूफ कोर्ट में कैसे करेंगे जब आपके पास सबूत होंगे। आपने कोर्ट में लिटिगेशन तो फाइल कर दी, केस तो फाइल कर दिया, बट आपके पास डॉक्यूमेंट्स नहीं है, तो डॉक्यूमेंट्स कैसे आएंगे? इन्वेस्टिगेट करना पड़ेगा, चाहे आप करें या आपका क्लाइंट करे। तो इस कंडीशन को आपको ध्यान में रखना है कि इंटेरोगेशन के साथ साथ इन्वेस्टिगेशन भी एक इंपॉर्टेंट पार्ट हो जाता है, जहां पे आप रेगुलरली अपने क्लाइंट को इंटरवीन करिए, उनको समझाइए कि भाई किस तरीके से आप ज़्यादा से ज़्यादा और बेहतर सबूत इकट्ठे कर सकते हैं अगर कॉन्टेस्टेड डिवोर्स का केस है तो। और ये बहुत इंपॉर्टेंट है चाइल्ड कस्टडी के केस में भी, मेंटेनेंस के केस में भी काफ़ी इंपॉर्टेंस हो जाता है, because maintenance court दोनों ही चीज़ों को ध्यान में रखती है कि पति की अर्निंग कितनी है, पत्नी का क्या स्टेटस है, सारी चीज़ों को ध्यान में। तो इन्वेस्टिगेशन एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। अगर आपके पास टाइम नहीं, लॉयर के पास टाइम नहीं, तो एज ऑब्वियस वो क्लाइंट को करना पड़ेगा या कोई थर्ड पार्टी करेगा। तो आपको प्रॉपरली टाइम टू टाइम उनको इंटरवीन करना, उनको बताना, उनको समझाना है कि किस तरीके से इन्वेस्टिगेशन प्रॉपरली आप कर सकते हैं जिससे बेहतर सबूत आपके साम, सामने आए, आपके हाथ में लगे और आपका केस मजबूत हो। इसके साथ ही फाइलिंग बहुत इंपॉर्टेंट है, अपीयरेंस होता है, रिप्लाई होता है, आर्ग्यूमेंट का मैटर होता है, एविडेंस का स्टेज होता है। तो इस सारी चीज़ों में आपको फोकस रहना पड़ता है अगर आप एक फैमिली लॉयर बनना चाहते हैं। इसके साथ बहुत इंपॉर्टेंट, हर एक हियरिंग इंपॉर्टेंट है। ये छोड़ करके कि फैमिली मैटर है, किसी का कुछ नहीं जाने वाला, आसानी से इस केस को छोड़ दीजिए या कि हल्के में लीजिए, ये कोई ठीक बात नहीं। आपको बहुत ही फोकस करके रखना पड़ेगा, बहुत ही कॉन्सेंट्रिक होके रहना पड़ेगा, क्योंकि कब किस समय किस तरह से केस का सॉल्यूशन किस समय निकल के आ जाए ये आप नहीं कह सकते। इस वजह से आपको बहुत ही अलर्ट रहना पड़ता है। फैमिली लॉ में काफ़ी एक बड़ा फील्ड है, अपने आप में एक बड़ा विस्तृत एक इसका दायरा है। तो निश्चित रूप से अगर आप फैमिली लॉयर बनना चाहते हैं तो मैंने आपको बताया कि हम लोग क्या करते हैं, या आपको बाद में बताया मैंने, इसके पहले मैंने आपको बताया कि कौन कौन सी चार सारी चीज़ें इंक्लूड होती हैं एक फैमिली लॉ में और हम लोग किस फील्ड में प्रैक्टिस करेंगे तो एक फैमिली लॉयर के जैसे हमें समझा जा सकता है। तो निश्चित रूप से हमारे जो दोस्त होंगे लॉयर्स, उनके लिए काफ़ी इन्फॉर्मेटिव वीडियो मेरे ख्याल से हो सकता है। तो अगर आप केवल और केवल फैमिली लॉ में फोकस करना चाहते हैं, फैमिली लॉ में अगर आप आना चाहते हैं, एक बहुत वृहद एक इसका कॉन्सेप्ट है जिसको आपको समझना भी पड़ेगा और आगे आने वाले टाइम टाइम पे ये काफ़ी एक्सप्लोरिंग है, मतलब काफ़ी इसमें रिसर्च भी होने वाली है। काफ़ी ज़्यादा आजकल फैमिली डिस्प्यूट भी हो रहे हैं। पहले लड़कियां अपने घर में बैठती थी, समझती थी, उतना ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होती थी। हस्बैंड भी काफ़ी ज़्यादा अपने आप को आ, सोचते थे कि चलो अब तो शादी हो गई, जो होना था हो गया, अब कुछ। आजकल समाज बदल गया है, वैसा नहीं होता जैसे पहले होता था। छोटी छोटी बातों पे तलाक हो जाते हैं, छोटी छोटी बातों में फैमिली डिस्टर्बेंसेस आ जाते हैं। तो इन सारी चीज़ों को आपको समझ करके एक एनालाइज करना पड़ेगा कि आप में अगर अच्छा पेशेंस है, आपका अगर पेशेंस लेवल काफ़ी स्ट्रांग है, अगर आपका फैमिली लॉ में इंटरेस्ट है, तो निश्चित रूप से आप आ सकते हैं, आपको काफ़ी फ़ायदा होगा और आप काफ़ी लोगों की मदद भी इस फील्ड में निश्चित रूप से कर सकेंगे। आपको ये वीडियो कैसा लगा निश्चित रूप से आप मुझे कमेंट बॉक्स पर ज़रूर बताइए। इसके अलावा आपके क्या सुझाव हैं, निगेटिव या पॉजिटिव, निश्चित रूप से आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। मैं स्वागत करता हूं आपके कमेंट्स का। अगर आपकी पर्सनल प्रॉब्लम के लिए मुझे आप बात करना चाहते हैं, अपॉइंटमेंट बुक करने के लिए हमारा व्हाट्सएप नंबर आपको दिख रहा होगा, अपॉइंटमेंट के लिए आप मुझे बात कर सकते हैं और अपॉइंटमेंट लिंक भी मेंशन है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, जहां से अपॉइंटमेंट बुक करके आपकी पर्सनल प्रॉब्लम के लिए आप मुझसे लीगल सजेशन ले सकते हैं। आप सभी से मेरा यह भी निवेदन है कि अगर आपने अभी तक हमारा channel online legal advice subscribe नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें और बने रहिए हमारे साथ Online Legal Advice में। आप सभी का बहुत धन्यवाद।